दुनिया के सबसे जाने माने काम्याब और रेस्पेक्टेड इंवेस्टर वारें बफेट ने कहा है कि अगर आपके पास ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे आप सोते हुए भी पैसा कमा सकें तो आप कर्भी अमीर नहीं होतें ऐसे में आप जिंदगी भर काम करते रहने के रुपए को अपने लिए काम करने पर लगा दें नाशकार दोस्तो विपावली के मौके पर असंखे सुपकाम्याओं के साथ आज फिर मैं अपने मनी मास्ट्री के एक बहुत इंपोर्टन्ट लेसिंज की लर्निंग आपके साथ शेयर करने वारा हुए जहां मैं MSI और MMS के बहुत पापुलर से यह MMS तो है Multiple Money Making Skins यहां कमर कसके बैट जाएए नोट्स बनानी के लिए नोट्बुक निकाल लीजिए पैन भी ले लीजिए अगर आप वाकर इस वीडियो का सही और पूरा लाव उठाना चाहते हैं तो इतना करना जरूरी है देखिए आधा-धूरा देखने से कोई लाब नहीं होगा और वीडियो स्किप तो भूल कर भी मत कर दीजेगा वरना कुछ ऐसी बाते हैं आपके हाथ से निकल जाएंगी जो पहले आपने बहुत बार सुनी होगी लेकिन उन पर अमल नहीं किया होगा पर आज ना जाने मेरा कौन सा शब जाने कौन दीमता का कलुष्टम छीण हो स्नेह का सागर समर्पित आपको साथियों कैसे हैं आप सब आपके जीवन से हिंता और दीमता की काली छाया दूर हो और सुक समर्द्धी भरपूर हो अब क्या हुआ कि हर बार की तरह मेरे मन में ये सवाल बार बार आ रहा था कि दीपावनी पर मैं क्या खास दो इस तरह से मैं वैलु एड़ कर सकता हूं आपकी लाइफ में कौन सा तोफ़ा इस मौके पर मैं आपको दूँ ऐसा तोफ़ा जो आपके लिए लाइफ चेंजिन हो जाए और फिर ख्याल आया कि अरे दिपावली यानि लक्ष्मी जी की बात है लक्ष्मी पूजन होगा और लोग खास तोर से लक्ष्मी पूजन के लिए बैठी हुई लक्ष्मी घर लेकर आते हैं ताकि लक्ष्मी जी घर आकर बैठ जाएं और जाने का ना ही ना लें है ना दोस्तो तो दिपावनी पर, दिपावनी की शुक आमनाओं और लक्ष्मी जी के इलावा और क्या जरूरी हो सकता है कुछ नहीं तो मुझे भी बात लक्ष्मी जी पर ही करनी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा लकष्मी कैसे आपके पास आए ये बताना चाहिए दोस्तों लक्षमी यानि पैसे के बारे में आजकल मैं बहुत फुल कर बाचित करने लगा हूँ जब कि जीवन की सभी सुख़विदाओं और अराम की जिन्दगी के बावजूद रूपाएं पैसे को लेकर अपने नेगेटिव थौर्ट्स और दुलीट के कारण एक वक्त ऐसा भी आया था जब मैं पैसे का नाम सुनते ही अनकमपटेबल हो जाता था आपकवर्ड फील करता था पैसे की कमी भीकर से काटने लगती थी ना दोस्तों के सामने ना परिवार के सामने ना खुद अकेले में कहीं पैसे का जिक्र आया पैसा खर्च करने की बात आई तो बस मन में एक सन्नाटा घबगाहट, बेचैनी, उदासी, अफसाद और मैंने इस सिच्टेशन से अपने आपको बाहर निकाला है इसलिए ये विशय मेरे दिल के बहुत करी है और आज मैं जो भी कहूंगा वो दिल से कहूंगा अपने लीजी तज्यूर्बे से कहूंगा सीखा हुआ तो कहूंगा ही अपना भोगा हुआ भी बताऊंगा और दोस्तों आप मुझे बढ़ाई भी दे सकते हैं क्योंकि अब तो मैंने बाकाइदा इडवांस कोर्स में शुरू कर लिया है मही माश्ट। जिसमें पैसा क्या है क्यों है क्यों पैसा आपके पास नहीं आता या कैसे पैसा आपके पास आ सकता है इस तरह unlimited पैसा या unlimited wealth हम create कर सकते हैं या कमा सकते हैं और आज अज़र पैसा नहीं है तो उसके क्या कारण है या इसकी जड़ में actual problem क्या है इन सब बातों के solutions आपको बिलिए पैसा आज भरपूर है तो वो कल भी भरपूर बना रहे और ज्यादा बढ़ जाए कम ना हो यानि प पैसे से related जितनी भी जानकारियां हैं वो सब आपको मिलेंगे और सब कुछ बहुत practical बहुत सरल तरीके से बताया गया है जिसे बस आपने step by step follow करना है और आज की ये वीडियो भी आपने ध्यान से पूरी सुन ली समझ ली तो आज ही पैसे को लेकर आपके कई concept clear हुले और आ आप money making की राह पर चल पड़ें इसलिए दोस्तों वीडियो का कोई हिस्सा बिल्कुल मतमिस कीजिएगा और अगर आप इस वीडियो से रिलेट कर पाएं प्ली साथ कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को जादा से जादा अपने साथियों में शेर भी कीजिएग अच्छा दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईए क्या आप multiple sources of income चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं multiple sources of income create करना तो आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ इससे आपकी समस्या का हल हो जाएगा एक नहीं क्या ही multiple sources of income मैं आपको बताने वा लेकिन अब एक बात और बताईए और बताईए से मतलब मेरा है कमेंट कीजेगा क्या आपने कभी यह सुना है कि 4-6 जगए हाथ-पाउ मानने के वज़ाए सिर्फ एक जगा काम करो एक काम पर focus करो बस एक ही काम करो और उसी काम में महारत हासिल करो expert हो जाओ उसके और कुछ करने की ज़रत नहीं है या सिर्एक नौकरी पकड़ो और लगातार वही करते रहो उसी में पूरा जीवन बिटा दो बंधी बधाई तंखा आ रही है ना लाइफ में और क्या चाहिए इधर उदर भटकने का क्या फाइदा और दोस्तो मैं भी यही समझता था और यही कहता लेकिन दोस्तों आज मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि आपके एक या दो नहीं ज्यादा से ज्यादा याली मॉल्टिपल सोर्स ऑफ इंकम होने चाहिए अगर आप जिंदगी में ज्यादा पैसा कमाना चाहिए आप वैल्ट को अट्रैक्ट करना चाहिए अगर आपक लेकिन आता हुआ पैसा इसको बुरा लगता है नहीं लगता ना और क्या कभी आपने यह सोचा है कि जो लोग आपको यह सला देते रहे हैं कि एक ही काम पर फोकस करो वो रुपए पैसे के मामले में कही न कहीं बंधे हुए हैं उनकी ग्रोथ एक हद तक जाकर रुख जाती है और रुख किस ले जाती है क्योंकि आपके पास समय सीमित है और आपके काम करने की शमता या एनरजी भी सीमित है लिमिटेड है और इसी लिए हमें कुछ पैसिव सोर्स ओफ इंकम जरूर क्रियेट करने जा है अब यह पैसिव इंकम क्या होती है और किस किस तरह से हम पैसिव इंकम क्रियेट कर सकते हैं इस पर मैं पसल्ली से बात करने हुए तिलहाल ये समझजवे कि इसी भी माल्टी मिलेनियर को उठाकर देख दीजिए, कहां से पर शुरुआत करूँ आप बताईए, एक टाटा आट चिए उनका कोई एक बिजनेस है, किसी एक सोर्स से उनके पास इंकम आ रही है, पिरिलाज, क्या उनकी किसी एक source से income आ रही है नए जमाने के, Ambanis, Reliance, क्या उनका source of income एक है Adonis, क्या उनका कोई एक business है, क्या उनका source of income एक है जै सोचे कि तमाम नए नए entrepreneurs आ रहे हैं, start-up क्यों कर रहे हैं क्या उनका आज केवल एक source of income है Alan Musk को लीजिए, क्या उनका एक ही business है, किसी बड़े super rich इंसान को ले लीजिए अच्छा आपने shark tank देखा होगा, जिसमें established businessmen जो की अपने tweet के ब master हो गए है उन्होंने कोई start-up किया, और अब बहुत established लेकिन इस show के जरीए वो क्या कर रहे है अपने investment को और अलग-अलग start-up में business में लगा कर अपनी income बढ़ा रहे है, यानि multiple sources of income create कर रहे है अच्छा सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है ना, कि हमारी भी multiple sources of income हो जाए लेकिन कैसे हो, ये सवाल आया दिमाग में, तो इसका भी उपाय बताता हूँ multiple sources of income कैसे बने, सोचिए एक बार कि जब भी आप कभी नौकरी के बारे में सोचते हैं अपना कोई business start करना चाहते हैं, किसी चीज की शुरुआत करना चाहते हैं, तो सबसे पहले क्या करते हैं बताइए, बताइए, जब आप अपने career की शुरुआत कर रहे हैं, तो आपका सबसे पहला कदम क्या होता है ना-ना, CV या resume बनाना भी लिखना है, क्योंकि उससे पहले थोड़ा और पीछे जाईए और वहाँ सोचे कि क्या होता है जी हाँ, education and qualification, यानि आप जो भी काम करना चाह रहे हैं, उस subject पर आप अपने आपको पहले expert बनाते हैं, qualifier तो आप में कुछ साल हम पढ़ाई करते हैं, और फिर अपनी पसंद के हिसाब से, या फिल्ड चुनते हैं, यानि आप कुछ साल उस काम को देते हैं उसकी शुरुआत करने से पहले, और किसी भी नौपनी को अप्लाई करने से पहले भी आप उस job के लिए पहले qualify कर, फिर apply क आप देखिए, चाहे ये छोटे से छोटा कोई काम हो या बड़े से बड़ा, वो मैटर नहीं करता, लेकिन प्रॉसेस यही होगा, चाहे दस्तकारी का काम हो, तो पहले आपको काम सीखना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपकी job लगेगी, या आप अपना काम शुरू करोग है, आप B.A.T. करते हो, M.A.T. करते हो, या फिर आप PhD करते हो, किसी कॉलेज में आपको लेक्षर या प्रॉफेसर बनना है तो, और अगर आप इंगीनियर बनना चाहते हो, तो इंगीनिरिंग की पढ़ाई करते हो, फिर आप उस पोस्ट के लिए अपलाई करते हो, और एकपर्ट आप हो गए है, उसके अनुसार आपकी इंकम कम या ज्यादा होती है, राइट? कि आप कितनी स्पेसलाइज सर्विस दे रहे हैं? एक सर्जन की इंकम, एक जर्नल फिजीशिन के मुकाबले ज्यादा होगी, है ना? लेकिन बावजूद इसके जब हम मल्टिपल सो आप से पहले क्या आता है? कि क्या-क्या सोर्स ओफ इंकम हो सकते हैं? ये एक बार भी दिमाग में नहीं आता कि हम किन-किन चीजों में, किन-किन कामों में एक्सपर्ट हैं, या हम किन कामों में क्वालिफाइड हैं, या कौन सी वो स्किल्स हैं, जिनको हम सीख सकते हैं, ता कौन से source of income बताता है और कौन सा वो आसान काम होगा जिसको हम कर लेंगे और इमानदारी के साथ कमेंट करके जरूर बताएगा कि ऐसा हुआ यह नहीं दोस्तों यह एकदम गलत तरीका है उल्टा तरीका है हम मौकों की तलाश में लग जाते हैं अपॉचुनिटीज धुणने ले जाते हैं और इसी लिए यह मल्टिपल सोर्स ऑफ इंकम जर्णेट करने का सबसे खराब तरीका है जब कि करना हमें यह चाहिए कि हमें अपने इंट्रेस्ट के अनुसार अपना MMS डेवलप्स करना चाहिए अपनी क्वालिफिकेशन अपने इंट्रेस्ट और अपनी स्क कोर्स के अंदर डिटेल में लेसंस रखे हैं step by step टैक्निक भी है जिनको करके आप अपने पैशन को अदेन्टिपाई कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से और आपको लाइफ में जो डिसीजन लेने हैं तो डिसीजन किस बेस पर आप ले सकते हो मैंने डिसीजन में स्किल पर एक separate lesson में detail में समझाया है तो पहले हमें अपना passion discover करना है और फिर MMS skills create करने है MSI यानि multiple source of income को अपने आप create होने लगेंगे तो हमें multiple money making opportunities की तरफ नहीं भागना है पहले multiple money making skills को develop करना है और जादा तर दोस्तो हम लोग करते इसका छी कुल्टा है मैं आपको अपना ही experience बताता हूँ जब मैंने हिंदुस्तान टाइम से job छोड़ा तो कुछ reserve पैसा अपने पास रख लिया था कुछ investment थी जो कि उस समय मुझे लगता था कि बहुत है mindset की problem थी मैं शायद relaxed life बिताना चाह रहा था और साथ ही साथ जो मैं multiple source of income generate परना चाह रहा था वो भी बिना सीखे बिना अपने temperament या अपने interest पो जाने कोई भी नई opportunity दिखती थी तो लगता था जो मैं इसे अजमाया जाए तो मैंने plan किया कि एक magazine निकाली जाए help magazine और उसके अलावा भी market trend के अमसार बहुत सारे idea जा रहे थे और क्योंकि मैं media के line से था newspaper और magazine design करता था बारीक समझती मुझे इन सारी चीजों की अब देखिये मुझे बारीक समझ थी तो सही लेकिन किस चीज थी मैं पार्ट था editorial का design करता था designing का हिस्सा था तो मुझे उसकी समझ थी लेकिन एक और बहुत important part जिसकी ज़रूरत हर product के लिए पढ़ती है marketing marketing की मुझे समझ नहीं थी product बना सकता था लेकिन उसको बेचा कैसे जाए तो 6-8 महीने खूब मैंने उसको वक्त लगाया energy खर्च करी और बहुत शांदार-शांदार magazine की dummy तयार करी international level के designs तयार किये और अपने मन ही मन में ये भी plan कर लिया कि किस तरीके से से बेचा जाए लेकिन जो skills आपकी नहीं है और उनको आप बिना सिखे try करना चाह रहे हैं तो क्या होगा देखिए वो गुर्दास मांजी का एक गाना है मामला गड़बड है तो मामला गड़बड ही होगा और गड़बड ही हो जाता है मेरे साथ भी एई हुआ ये तो एक इसके अलावा भी कही जगे मैंने try किया लेकिन गल्पियां ज्यादा तर वही दोराता रहा कि ना सीखे opportunities को देखकर उनको cash करानी की position skill development पर focus नहीं दिया तो तो आप मैंसे कितने लोग हैं जो stock market में trading करते हैं या investment करते हैं और उनमें से भी कितने लोग हैं जो trading या investment की proper learning ल लगातार phone आते रहते हैं message आते रहते हैं लोग पूछते है stock market में profit के लिए ओपोनो पोनो प्रेयर कैसे करूँ कौन सी affirmation बोलू trading में profit हो हम दोस्तों आप ही बताईए कि मैं उनको कौन सी affirmation बताओ आफ्रमेशन सिर्फ इतनी है कि आप अपना skill पहले develop करो और फिर इस्तमाल करो और देखे stock market में investment वाकरी एक बहुत शांदार कमाल का money making tool है लेकिन उसका इस्तमाल आख को सही तरीके से process को follow करके करना पर है इससे बढ़िया business और कोई हो नहीं सकता ये अलग बात है कि हिंदुस्तान में उसको सही नजर से नहीं देखा जाता और उसके पीछे current में सिर्फ इतना है कि majority लोग बिना सीखे इस काम को शुरू कर देते हैं या तो किसी के भरोसे पर या फिर किसी लालत किसी के भरोसे से मतलब मेरा है कि किसी टिप पर या फिर आपके broker ने आपको कुछ हरा हरा दिखा दिया तो stock market में investment को अच्छी नजर से ना देखने का कारण भी सिर्फ mindset की कमजोरी और रुपए को लेकर हमारे negative beliefs और जब आप किसी काम को बि से ना सीखकर जब आप अपने तजर्वों से सीखते हैं तो कई बार देर हो चुकी होती है ताथ साथ छोड़ देते हैं चने चवाय ही नहीं जा सकते अब देखिए गलती कहां करते हैं लोग 10-20,000 रुपए या 50,000 रुपए खर्च नहीं करना चाहते किसी course पर proper learning लें किसी चीज़ की और फिर उस काम की शुरुआते हैं अरे भाई आप सोचे तो सही एक बार कि एक डॉक्टर जो अपने प्रॉफिशन से लाखों रुपए कमा रहा है और आप उसे बड़ी हसरत के साथ दिखते हैं और अक्सर आप उनके बारे में दूर से ही भला बुला भी कहते रहते हैं लेकिन लाखों रुपए की कमाई शुरू करने से पहले उस डॉक्टर ने अपनी उस स्किल को डवलप करने के लिए कितने साल लगाए कितना पैसा इंवेस्ट और आपने स्टॉक मार्केटिंग या ट्रेडिंग शुरू कर दी बिना एक रुपए भी खच दिये यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं सीख रहे हैं और शिरुवात कर दी अरे एक मॉटर मेकैनिक भी कई साल पर अपने उस्ताथ के साथ सिर्फ चाबी और पिस्टस उठा कर देता रहता है या तो गाड़ी के पार्ट्स खोलता है या फिर बंद करता है पस तब कहीं जाकर किसी दिन पाद उसको कहता है चल बे इस गाड़ी को जरा देख ले वोलिए दोस्तों हां के हां अच्छा एक मज़दार बात और बताओं अक्सर मैंने जिक्र होते हुए सुना है और खुद भी समझदारी का हिस्सा बना हूँ जिक्र का हिस्सा बना हूँ आप भी जर वाला भी हो सकता है जब जब आप वहां से गुजरते हो आपको वहां एक लाइन दिखाई देते हैं लोग लाइन में लगकर अपनी सर्विंग का इंजार कर रहे हैं और आपके मन में एक ख्याल आ रहा है यार क्या कमाल की इसकी दुगान चलती है इसे बढ़िया तो मैं ब रेस्टोरइन खacter window सिर्फ घृणा वनाना या सुआद की समझ होना यहे स्किल नहीं चाहिए रैस्टोरेंट ज॑ किया जाए ज़्याधा से ज़्यादा लोगों तक स्वाध को कैसे पहुँचाया जाए और मुझानिट लगातार होते गाटे में अपने इनोशनल pattern को किस तरह से control में रखा जाए देखी ये एक बहुत काम की चीज निकल कर आई है emotional pattern यही वो सबसे बड़ा कारण है जिसके चलते हम अपने किसी भी business में loss उठाते हैं और जब loss उठाते हैं तो ripple effect में और बड़ा loss उठाते हैं emotions हम अपने emotions को control में नहीं रख पाई तेचैनी घबराहट डर यह सब आप से बहुत सारे गलत action कर वा लेगा आप तो क्या लगता है stock market में सबसे ज़्यादा loss लोगों को क्यों होता है जी हाँ अपने emotions को control में ना रख पाने के का रख दर और लालज यह दो सबसे जरूरी स्केल जो सीखनी है वो है अपने emotions को कैसे कावो में पस यही है आपकी सफलता का मंत्र या महा मंत्र देखिए बात होती जारे यह लंबी और जो मैं आपको multiple source of income बताना चाहता था उसकी तो अभी शुरुआत भी नहीं हुए लेकि मुझे यह लग रहा है कि उससे पहले यह बात बताना और समझाना ज्यादा देखिए mindset पर काम करना ज्यादा important है अपने skill set पर काम करने से क्योंकि mindset अगर आपका तयार हो गया तो skill set आप अपने आप develop कर लो और अब और थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि मान लीजे हमने skill set भी अपनी तयार कर ली हमने skill develop कर ली अब आपको किसी एक source से खुब पैसा आ रहा है लेक नहींना इसलिए दोस्तों मैं कहा रहा हूं कि एक काम में नहीं एक से ज्यादा काम में महारत हासी अपनी skills को बढ़ाईए अचा चलो आपकी यह बात भी मान ली कि आपको लगता है कि लिमिटेशन है हमारे सीखने की समय और energy वो भी limited है लेकिन आप काम को delegate तो कर सकते हैं आ पहले आप कुछ समय सीखते हैं और उसी के बाद आप वहां कुछ productive काम कर पाते हैं और अगर आपको काम को और ज्यादा बढ़ाना होता है तो आपके कुछ staff ही रखते हैं तो बस मैं यही कहना चाहरा हूं अच्छा अब मैं आपको एक और example देता हूं बहुत common आजकल बहु इंडेस्ट्री में है किसी doctor family का बेटा या बेटी आपको doctor नहीं रहता है या किसी engineers की family में next generation में उनका बेटा या बेटी इंगीर नहीं निकलते हैं और politician अगली generation में कोई politician नहीं रहता है यहां तक कि कला के क्षेत्रों में भी magician के बेटे मुजीशन ही बनते हैं, कार पेंटर का बेटा कार पेंटर बन जाता है, और सभी बिजनेसमेन जादा तर अपने बिजनेस को ही सभालते हैं, लेकिन जो important बात है, वो मैं यह कहना चाहरा हूं कि किसी बड़े स्टार का बेटा या बेटी, आपको क्या लगता है असिस्टेंट के तौर पर काम करते हैं देखते हैं, समझते हैं कि सेठ पर क्या हो रहा है यानी अपनी qualification को अपने skills को डव्लब करते हैं अब फिर उसके बाद चाहें वो OTT के लिए काम करें, या फिल्मों के लिए काम करें दोस्तों बात समझने आ रही है या नहीं? क्यों मैं कहना चाहरा हूँ वो यह है कि सीखना, अपने स्किल्स को बढ़ाना कितना important है, कितना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप अपनी money making skills को नहीं बढ़ाएंगे, तो आप money को यानि पैसे को और ज़्यादा attract की नहीं गरता हैं. इसलिए आपको पहले MMS यानि multiple money making skills को develop करना होगा. Again I am repeating, हमें multiple money making opportunities की तरफ नहीं भागना है, हमें multiple money making skills को develop करना है पहले. वरना आप बस यही करते रहोगे, क्या करूँ, कोई किताब लिख लूँ? आजकल किताब लिखने में book selling बहुत होती है, बहुत कमाई है, लोग बहुत पैसा कमा रहे हैं, online लिखकर भी पैसा कमा रहे हैं, कोई blogging शुरू कर दूँ, क्या मैं fashion designing का काम शुरू कर दूँ, या मैं affiliate marketing शुरू कर दूँ, क्या मुझे coaching शुरू कर देनी चाहिए, या मैं YouTube बना कर बहुत सारा पैसा काऊ हूँ, जैसे तमाम YouTubers कमा रहे हैं, तो दोस्तों इस तरह के तमाम ख्याल आपके मन में आएंगे और जाएंगे, बात बनेगी तभी जब आप किसी एक पर अपनी skills इसको पढ़ाना शुरू जब अच्छे ये बात बताईए, क्या आपको पैसा, छोटा पैसा चाहिए, छोटा पैसा आए या बड़ा पैसा आपके पास आए, मुझे मालू में आपको होगी कि बड़ा पैसा आए, पहराल आप लिखिये comment box में कि आपको कैसा पैसा चाहिए, बड़ा पैसा न, तो बड़े पैसे के लिए आपको बड़ी learnings लेनी पड़ेंगी, बड़ी skills सीखनी पड़ेंगी, बड़ा expert बनना पड़ेगा, बड़ी value देनी पड़ेगी, बड़ी serving करनी पड़ेगी, वो values, वो serving जो और कोई नहीं दे पाता, ज्यादा से ज्यादा आप दूसरी जगे से आए, पैसा लेना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन आप अंजाने में ऐसा कर रहे हैं, अपने कई रास्ते आप ब्लॉक करके रखते हैं, क्योंकि बहुत से काम आप सिर्फ इस लिए नहीं करते, अरे बस 1000 रुपे यहां से मिल रहे हैं, या 500 रुपे इस से मिल रहे हैं, इसके लिए कौन अपना दिमाग लगाए अपनी अनर्जी परच को, पताईए ऐसा होता है या नहीं, और देखे जब आपको एक जगे से नहीं, कई जगे से पैसे चाहिए, तो आपको एक जगे नहीं, किसी एक काम में नहीं, कई काम में एक्सपर्ट होना लेकिन आपने अकसर जी सुना होगा, कि आप किसी एकी काम में है क्सपर्ट होसाइँ, नहीं, और अलग अलग, बहुत सारी चीज़ों में नहीं, तो कम से कम एक हर एरिया में पढ़ेंगे, यहां मैं इसे कहता हूँ EPT, Patience, Practice and Trust और इसके साथ ही मैं एक बात और भी कहता हूँ कि ठीक है मान लिया कि आप बहुत सारी चीजों में expert नहीं हो सकते, आपकी limitations है लेकिन याद रखें कि आप अपना काम delegate कर ही सकते हैं और जब तक आप खुद अपने सारे काम करने की कोशिश करते रहेंगे तब तक आप अपने काम को, अपने business को ज़्यादा grow भी नहीं कर सकते तो top running after opportunities, पहली बात तो यह निकाँ जब तक आप हर आने वाली opportunity को ना कहना नहीं सिखेंगे तब तक आप अपनी strength को जानकर सही जगह पर हाँ कहना भी नहीं सिख पाएंगे और मैं आपको एक बहुत कमाल की बात पहरूँ जब आप किसी skill के अंदर बहुत master हो जाते हैं यकीन जाने कि लोग line लगा कर खड़े हुए हैं आपसे services लेने के लिए आपको पैसा देने के लिए आपने जरूर देखा होगा कि कोई specialized doctor, surgeon किसी खास बिमारी का जब इलाज करता है तो उसके पास appointment आपको कई-कई महिने की बाद मिलती है पताइए ऐसा है या नहीं और क्या आपने देखा है कि तमाम restaurants के आगे चाहे वो roadside छोटी सी restaurant भी हो धाबा हो वहाँ भी line लगी होती है लोग अपनी बारी का अपनी serving का इंतिजार कर रहे होते है तो अगर आप वाकई serve करना चाहते है quality serve करना चाहते है तो लोग भी दिवाने हैं आपसे services लेने के लिए दोस्तों अब मैं आपसे कहूंगा I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you क्योंकि ये वीडियो हो रहे हैं थोड़ी सी लब दी हो और दिवाली के दिन मैं आपका इतना समय नहीं लेना चाहता अभी आपकी मनस्तिती ऐसी नहीं होगी कि आप इस पर काम कर सको अभी तो आप festival के मूर में हो, right तो let's enjoy और MMS यानि Multiple Money Making Skills उनके बारे में अब मैं बताऊंगा अगले भाग में और साथ ही बहुत सारे Multiple Source of Income आप किस तरीके से Create कर सकते हो, वो भी बताऊंगा जितनी तसल्ली से मैंने आज Mindset पर बात की है उतनी ही तसल्ली से मैं Skillset पर भी बात करूँगा और ये वीडियो दोस्तो आपको अच्छी लगी हो आप इससे relate कर पा रहे हो, कुछ connect आपको feel हो रहा हो, तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, comment जरूर कीजेगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचानी की कोशिश कीजेए, ताकि वो भी इस बात को समझ सकें, कि Skillset कितना जरूरी है, Mindset कितना जरूरी है उन्हें भी इस बात का फायदा में एक बाद फिर आप सभी को दिपावली की बहुत बहुत शुक कामना है बहुत जल्द हम फिर मिलेंगे एक और thoughtful, useful वीडियो के साथ तब तक टिप प्रैक्टिसिंग अभ्यास करते रहें अच्छा सोचें, अच्छा बोलें अच्छा करते रहें, नमस्कार